आप सब अच्छे होंगे। आपको पता है कि हमारे चैनल में Uttarakhand Police के लिए साठ दिन का क्रैश कोर्स चल रहा है, जो कि Uttarakhand Police के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आज हमने उत्तराखंड के तीस क्वेश्चन उठाए हैं जो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या है हमारा? आज का पहला क्वेश्चन है, गौतम कुंड कहाँ पर स्थित है? देहरादून में है, चंपावत में है, चमोली में है या रुद्रपुर में है? तो गौतम कुंड कहाँ पर स्थित है? गौतम कुंड हमारा स्थित है देहरादून में स्थित है। देहरा देहरादून में स्थित है, देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवनन की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? चिलमिरीनेक, थाना टांडा चोटी, ब्यास शिखर या इनमें से कोई नहीं? तो देवनन की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ब्यास शिखर है, ब्यास शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उमाकर्ण महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो उमाकर्ण महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? उत्तरकाशी में, पिथौरागढ़ में, पौड़ी में या चमोली में? तो उमाकर्ण महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है पौड़ी में। ठीक है, ये ये गलत है, ये गलत टिक हो रखा है, पौड़ी में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड उद्योग कहाँ पर स्थित है? टिहरी में स्थित है, कोटद्वार में स्थित है, पिथौरागढ़ में स्थित है या उत्तरकाशी में स्थित है? तो यहाँ किसकी बात कर रहे हैं? Bharat electronic limited, B E L, भेल, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। तो ये कहाँ पर स्थित है? यह है कोटद्वार में स्थित है। हिमालय साक्षी है नामक प्रमुख रचना के लेखक कौन है? हुकुम सिंह रावत, शिव प्रसाद डबराल, ललित प्रसाद नैथानी और महावीर प्रसाद गैरोला। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? महावीर प्रसाद गैरोला। इस क्वेश्चन, इस ऑप्शन से आपको कुछ याद आ रहा है क्या? हाकम सिंह, हाकम सिंह रावत कौन है ये?
अगर कुछ याद हो तो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? महावीर प्रसाद गैरोला। कौन सा गढ़ गढ़वाल व कुमाऊं का विभाजक है? मनीलागढ़, बंधाड़गढ़, दसोलीगढ़ या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा गढ़ हो जाएगा? यह हो जाएगा बंधाड़गढ़। यह हो जाएगा बंधाड़गढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट को विश्वविद्यालय का दर्जा कब मिला था? 2005 में, 2008 में, 2012 में या 2007 में? तो इसको विश्वविद्यालय का दर्जा कब मिला था? 2007 में। मेघदूत का कुमाऊनी अनुवाद किसने किया था? बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मेघदूत का कुमाऊनी में अनुवाद किसने किया था? लीलाधर जोशी, चिंतामणि जोशी या गंगादत्त उत्प्रेती या कृष्णा पांडे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हमारा हो जाएगा लीलाधर जोशी ने। लीलाधर जोशी ने मेघदूत का कुमाऊनी भाषा में अनुवाद किया था। राज्य में सेवा का अधिकार आयोग का गठन कब हुआ था? 2010 में हुआ था, 2012 में हुआ था, 2014 में हुआ था या 2018 में हुआ था? तो राज्य में सेवा का अधिकार आयोग का गठन कब हुआ था? यह हुआ था 2014 में हुआ था। मिनी कार्बेट के उपनाम से किसे जाना जाता है? देवी चंद को जाना जाता है, ठाकुर दत्त जोशी को जाना जाता है, पुरिया नैथानी को जाना जाता है या अजय पाल को जाना जाता है। तो मिनी कार्बेट के उपनाम के नाम से किसे जाना जाता है? ठाकुर दत्त जोशी को जाना जाता है। गुरुकुल की स्थापना किसने की थी? स्वामी श्रद्धानंद ने, हीरा बल्लभ त्रिपाठी ने, श्री राम शर्मा ने या तारा चंद पाल ने? तो गुरुकुल की स्थापना किसने की थी? स्वामी श्रद्धानंद। और गुरुकुल की स्थापना कौन से सन में हुई थी, ये आप हमें कमेंट में कमेंट में बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पतंजलि आयुर्वेदिक अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? 2013 में, 2015 में, 2017 में या 2019 में? तो कब हुई थी? 2017 में हुई थी। और पतंजलि 2017 में तो हुई थी, इनके फाउंडर कौन थे, मतलब इनको स्थापित किसने किया था? बाबा बाबा रामदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? पौड़ी में, नैनीताल में, चंपावत में या हरिद्वार में? तो नीलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह है हरिद्वार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश कामनी नदी कहाँ से निकलती है? धंगासू से निकलती है, तुंगनाथ से निकलती है, धनकुराली से निकलती है या पावली कांठा से निकलती है? तो आकाश कामनी नदी कहाँ से निकलती है? तुंगनाथ से निकलती है। और आपको पता है कि तुंगनाथ उत्तराखंड का सबसे ऊंचे धामों में से एक है, यह सबसे ऊंचाई पर स्थित है। यह है आकाश कामनी नदी तुंगनाथ क्षेत्र से निकलकर सिलौड़ सिलगौड़ में राक्षी नदी में शामिल हो जाती है, राक्षी नदी में शामिल हो जाती है जो रुद्रप्रयाग में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीला परियोजना किस नदी पर स्थित है? रामगंगा नदी पर स्थित है, मालिनी नदी पर स्थित है, गंगा नदी पर स्थित है या गड्डी गंगा नदी पर स्थित है? तो चीला परियोजना किस नदी पर स्थित है? गंगा नदी पर स्थित है, गंगा नदी पर स्थित है। गंगा नदी का नाम, मतलब गंगा जो है कहाँ से, गंगा किस स्थान से गंगा कहलाती है, कहलाती है?
इसका आंसर आप हमें कमेंट में बताना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री आर एस टोलिया उत्तराखंड प्रशासनिक परीक्षण अकादमी कहाँ पर स्थित है? पौड़ी में, श्रीनगर में, नैनीताल में या देहरादून में? तो श्री आर एस टोलिया उत्तराखंड प्रशासनिक परीक्षण कहाँ पर स्थित है? यह है नैनीताल में स्थित है। तप्त कुंड कहाँ पर स्थित है? चमोली में स्थित है, उत्तरकाशी में स्थित है, रुद्रप्रयाग में स्थित है या नैनीताल में स्थित है? तो तप्त कुंड कहाँ पर स्थित है? यह है चमोली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसन किसकी सहायक नदी है? अलकनंदा की, भागीरथी की, यमुना की या सरयू की? तो आसन किसकी सहायक नदी है? यह है यमुना नदी की सहायक नदी है। किस ताल को विक्टोरिया झील कहते हैं? भीमताल को कहते हैं, सतोपंथ ताल को कहते हैं, श्याम ताल को कहते हैं या रूपकुंड को कहते हैं? तो विक्टोरिया झील हम किसको कहते हैं? विक्टोरिया झील कहते हैं भीम ताल को कहते हैं। कुमाऊं की सबसे रामणिक कौन सी झील है? नैनीताल झील है, झिलमिल ताल है, नौकुचिया ताल है या सात ताल है? तो कुमाऊं की सबसे रामणिक झील कौन सी हो जाएगी? यह हो जाएगी सात ताल हो जाएगी। और आप ये बताइए कि झिलमिल ताल किस जनपद में, किस जनपद में स्थित है? स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काक काक भुसुंडी ताल किस पर्वत में है? हाथी पर्वत में है, त्रिशूल पर्वत में है, बंदरपूंछ पर्वत में है या इनमें से कोई नहीं है? तो काक भुसुंडी ताल किस पर्वत पर है? यह है हाथी पर्वत पर स्थित है।
कमल और कमल काकड़ी के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? भीमताल है, वासुकी ताल है, वैनीताल है और मासुर ताल है। तो कमल और कमल काकड़ी के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? भीमताल है। और भीमताल कहाँ पर है? भीमताल है हमारा नैनीताल में, नैनीताल में। दोस्तों, अगर आपको हमारे इस सीरीज़ से थोड़ा भी कुछ फ़ायदा हो या अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे या हमें कुछ सुधार की ज़रूरत है तो आप ज़रूर कमेंट में बताएं और लाइक करें और शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदर मछलियों के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? नौकुचिया ताल है, श्यामला ताल है, डोंडी ताल है या भीमताल है। सो सुंदर मछलियों के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा हो जाएगा? डोडी ताल हो जाएगा, डोडी ताल। रामेश्वरम तीर्थ किन नदी के संगम पर स्थित है? सरयू और पनार या सरयू या पूर्वी गंगा या काली और लदिया या गोमती या सरस्वती। तो रा, रामेश्वरम तीर्थ, रामेश्वरम तीर्थ किस नदियों के संगम पर स्थित है? यह है सरयू प्लस पूर्वी रामगंगा। हल्द्वानी किस नदी के तट पर स्थित है? गौला नदी के, देहवा नदी के या नंधौर नदी के या बाकन नदी के। तो हल्द्वानी किस नदी के तट पर बसा हुआ है? यह बसा हुआ है गौला नदी के तट पर बसा हुआ है। सुखराम ग्लेशियर कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ में स्थित है, चमोली में स्थित है, बागेश्वर में स्थित है या टिहरी में स्थित है। तो सुखराम ग्लेशियर कहाँ पर स्थित है? यह है बागेश्वर में स्थित है। ताड़ंग ताल कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में, टिहरी में, चमोली में या बागेश्वर में। तो ताड़ंग ताल कहाँ पर स्थित है? यह हो जाएगा अल्मोड़ा में स्थित हो जाएगा। किस ताल के किनारे विवेकानंद आश्रम स्थित है? स्वामी ताल, नांग ताल, श्याम ताल या झिलमिल ताल। तो विवेकानंद आश्रम किस ताल के किनारे स्थित है? श्यामला ताल के किनारे स्थित है।
काली नदी की लंबाई कितनी है? एक सौ छियानवे किलोमीटर, एक सौ आठ किलोमीटर, दो सौ बावन किलोमीटर या दो सौ अस्सी किलोमीटर। तो काली नदी की लंबाई कितनी हो जाएगी? दो सौ बावन किलोमीटर। और काली नदी में, काली नदी में कौन सी, कौन सी मछली पाई जाती है? मछली पाई जाती है, पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसका आंसर बताना है कौन सी मछली पाई जाती है। खेला नामक स्थान किन नदी, नदियों के संगम पर स्थित है? पूर्वी धौली गंगा और गौरी गंगा, काली नदी या पूर्वी धौली गंगा, या काली नदी या पश्चिमी रामगंगा, या पूर्वी नयार या पश्चिमी नयार। तो खेला नामक स्थान, खेला नामक स्थान कहाँ पर हो जाएगा? काली नदी या पूर्वी धौली गंगा। आज का ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। ये उत्तराखंड की, ये Uttarakhand Police का आज तीसरा भाग था। अब रोज सोमवार से शनिवार तक कंटिन्यू क्लास चलेंगी और संडे को हम Uttarakhand Police की मैराथन, मैराथन कराएंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना एंड लाइक करना। Thank you.